आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में बोलकर hindi typing kaise kar सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले अपने फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर को ओपन करिए। ओपन करने के बाद ऊपर आपको सर्च करना है जी बोर्ड और आप देख सकते हैं जी बोर्ड आप सर्च करेंगे, उसके बाद ये वाला एप्लीकेशन आएगा, यानी कि ये वाला कीबोर्ड आएगा। अगर आपके फ़ोन में इंस्टॉल नहीं है तो इस कीबोर्ड को इंस्टॉल करिए और इंस्टॉल करने के बाद अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। और हो सकता है ज़्यादातर फ़ोन में ये ऑलरेडी इंस्टॉल आता है। और सेटिंग्स में आने के बाद एक ऑप्शन आपको मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा लैंग्वेजेस एंड इनपुट, इस पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आएगा मैनेज कीबोर्ड या फिर ऑप्शन आएगा कीबोर्ड एंड इनपुट, तो इस पे क्लिक करिए। अब क्लिक करने के बाद हो सकता है कोई और सा कीबोर्ड आपका बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट होगा, तो जो आपने जी बोर्ड इंस्टॉल किया है यहाँ पर इसे ऑन करिए इस टाइप से, और बाकी कीबोर्ड को आप बंद कर सकते हैं, यानी कि करंट कीबोर्ड आपका ये सेट हो जाएगा जी बोर्ड, आप देख सकते हैं इस तरह से। अब उसके बाद मैनेज कीबोर्ड में जाकर जी बोर्ड पर इस टाइप से क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आप एक ऑप्शन देख सकते हैं लैंग्वेजेस का, इस पे क्लिक करिए। नीचे ऐड कीबोर्ड पे क्लिक करिए, ऊपर सर्च करिए hindi. hindi आप सर्च करेंगे तो hindi इंडिया आ जाएगा, इस पे क्लिक करेंगे, डन पे क्लिक करिए। अब कीबोर्ड में hindi ऐड हो चुकी है। उसके बाद बैक आ जाइए और एक ऑप्शन आपको मिलेगा यहाँ पर ये वाला, आप देख सकते हैं Voice typing, इस पे क्लिक करिए। यूज Voice typing को यहाँ से ऑन करिए। बस आपको इतनी सेटिंग्स करनी है यहाँ पर। अब उसके बाद आप बैक आ सकते हैं। तो अब जैसे कि whatsapp को ओपन करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस टाइप से जब आपका कीबोर्ड ओपन हो जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पेस का जो ऑप्शन है स्पेस बार पर क्लिक करके रखिए। उसके बाद ऑप्शन आएगा hindi, hindi पे क्लिक करिए। hindi सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर एक माइक का ऑप्शन आ जाएगा, इस पे क्लिक करिए। Voice typing kaise karen, तो आप देख सकते हैं hindi में हमने बोलकर इस तरह से यहाँ पर टाइप कर दिया है। तो इस तरह से बोलकर hindi में type कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।